Polycystic ovarian disease P C O D, polycystic ovarian syndrome P C O S, क्या ये दोनों कंडीशन एक हैं? क्या लगता है? सुनने में दोनों एक जैसे लगते हैं, लेकिन असल में PCOD वो कंडीशन है जिसमें फीमेल प्राइमरी रिप्रोडक्टिव ऑर्गन मतलब ओवरीज में छोटे छोटे इमेच्योर और पार्शियली मैच्योर्ड एग्स इवेंचुअली cyst का आकार ले लेती हैं। बाकी PCOS एक मेटाबॉलिक डिसऑर्डर है जिसमें ओवरीज ज्यादा मात्रा में मेल हार्मोन्स प्रोड्यूस करते हैं, जिसके बदौलत इवेंचुअली ओवरीज में ज्यादा फॉलिकुलर सिस्ट फॉर्मेशन होता है। यह कंडीशन PCOD से भी बदतर है जिसमें ओवुलेशन तक रुक जाता है और हेयर लॉस, ओबेसिटी, इनफर्टिलिटी जैसे दिक्कतों का भी सामना करना पड़ सकता है। सो, नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका सारांश और आज की वीडियो में हम ये डिस्कस करेंगे कि कैसे ये कंडीशंस आपकी वजन को अफेक्ट कर सकता है। सो, देर किस बात की, let's get started. इस वीडियो को हमने दो हिस्सों में डिवाइड किया है, जैसे आपको ये टॉपिक समझने में आसानी हो। पहले PCOS यानी polycystic ovarian syndrome को बारीकी से जानेंगे, then हम ये भी पता लगाएंगे इस कंडीशन का हमारे वजन पर क्या प्रभाव पड़ती है। सबसे पहले PCOS. नॉर्मली आपकी ओवरी एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन प्रोड्यूस करती है, जो हमें मेंस्ट्रुअल साइकिल और मंथली साइकिल को रेगुलेट करने में मदद करती है। हमें ये याद रखनी है, ओवरीज एग्स भी प्रोड्यूस करती है हर महीने, जिसको ओवुलेशन कहा जाता है, जो अगर फर्टिलाइज ना हो तो साइकिल के आखिर में ब्लड और म्यूकस के साथ शेड हो जाती है, जिसको हम मेंसेस कहते हैं, जिससे अगले महीने की साइकिल की शुरुआत होती है। कुछ और हार्मोन्स हैं जैसे कि एफ एस एच, जो ओवरी को फॉलिकल बनाने में मदद करती है। फॉलिकल यानी वो सैक है जैसे कि थैला जिसमें एग्स होता है, और एल एच जो ओवरी को ट्रिगर करता है एक मैच्योर एग रिलीज करने के लिए। लेकिन ये सारे हार्मोन्स के साथ साथ ओवरीज एक छोटी सी मात्रा में एंड्रोजेंस यानी मेल हार्मोन्स भी प्रोड्यूस करते हैं। यहाँ पे ट्विस्ट है, अगर कोई भी इंसान को PCOS की प्रॉब्लम आती है तो उसकी पिट्यूटरी ग्लैंड एबनॉर्मली एल एच यानी ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन प्रोडक्शन शुरू करती है, जिससे कि आपकी फॉलिकल्स की ग्रोथ एंड डेवलपमेंट रुक जाती है, तो उससे आपकी ओवुलेशन भी रुकती है और नॉर्मल मंथली साइकिल अफेक्टेड होता है। वो इमेच्योर फॉलिकल्स में फ्लूइड भरने के कारण वो सिस्ट का आकार लेना शुरू करती है और आपकी PCOS और pcod की कहानी यहीं से शुरू होती है। पॉली यानी मेनी, सिस्ट मतलब फ्लूइड फील्ड सैक, सिंपल है। इसके साथ साथ आपकी ब्लड में पैनक्रियास से निकली हुई इंसुलिन की मात्रा बढ़ सकती है, ज्यादा इंसुलिन और एल एच मिलके ओवरीज में मेल हार्मोन की एक्सेस प्रोडक्शन करना शुरू कर देती है, जिससे ओवुलेशन रुकने के साथ साथ इनफर्टिलिटी का भी डर रहता है। इसके साथ साथ चेहरे पे एक्ने और एबनॉर्मल हेयर ग्रोथ भी हो सकता है। पीसीओएस होने के साथ साथ यह आपकी टाइप टू डायबिटीज होने के चांसेस को भी बढ़ाता है। जैसे कि हमने डिस्कस करा, ये इंसुलिन की मात्रा बढ़ाती है, जिससे बॉडी इंसुलिन रेजिस्टेंस बनने के साथ साथ heart disease, high B P, cholesterol abnormalities और एंडोमेट्रियल कैंसर का भी खतरा रहता है। सो बेसिकली ये बाहर से जितना छोटा सा प्रॉब्लम दिखता है उतना छोटा है नहीं। अस्सी प्रतिशत लोग जो पीसीओएस से पीड़ित हैं वो ओवरवेट और ओबीज हैं। इसका मतलब ज्यादातर लोग पीसीओएस कंडीशन के साथ अपनी वजन बढ़ाने की प्रॉब्लम को भी साथ घर लेकर आते हैं। ये भी देखा गया है कि उनको अपनी वजन कम करने में भी कठिनाइयां भुगतनी पड़ती है। तो ऐसा क्यों होता है? पीसीओएस की कंडीशन हमारे बॉडी में इंसुलिन हार्मोन की इस्तेमाल को डिफिकल्ट बना देती है। इंसुलिन हमारी बॉडी में खाने से शुगर या स्टार्च को एनर्जी में कन्वर्ट करता है। जब ये प्रोसेस रुक जाता है, जिसको हम इंसुलिन रेजिस्टेंस भी कहते हैं, तब ब्लड में शुगर यानी ग्लूकोज की मात्रा बढ़ने लगती है, जिसे पैनक्रियाज और इंसुलिन प्रोड्यूस करके कम करने की कोशिश करती है। जब ब्लड ग्लूकोज की मात्रा इंसुलिन के साथ साथ बढ़ती है, तब टाइप टू डायबिटीज की रूप ले सकती है। धीरे धीरे बॉडी इंसुलिन हार्मोन को ओवर प्रोड्यूस करने लगती है और ये सिलसिला जारी रहता है। एंड्रोजन यानी मेल हार्मोन की मात्रा बढ़ने पर भी फीमेल्स में वेट गेन की आशंका बढ़ती है। वजन बढ़ने के साथ साथ पीसीओएस के सिम्टम्स यानी लक्षण हमारे बॉडी में बदतर होती जाती है, ये डॉक्टर का मानना है। पीसीओएस की सारी बातों को डिस्कस करते हुए अंत में हमें ये फैक्ट्स पता चलती है कि पीसीओएस से ज्यादातर हमारी वजन बढ़ने की चांसेस रहती है। बढ़ती हुई वजन को हार्मोनल इम्बैलेंस के साथ कम करना जितना मुश्किल है, डे टू डे लाइफ में पीसीओएस की दर्दनाक सिम्टम्स के साथ जीना भी उतना ही मुश्किल है। खुद की लाइफस्टाइल को एक हेल्दी लाइफस्टाइल में, जैसे कि अच्छी डाइट, फिजिकल एक्टिविटी, रेस्ट और गुड मेंटल हेल्थ में स्विच करना और साथ ही साथ एक अच्छे डॉक्टर से सलाह लेना आपको इस बड़ी प्रॉब्लम से राहत जरूर दे सकता है। अगर आप पीसीओएस के बारे में और कुछ जानना चाहते हो तो कमेंट बॉक्स आपका है, कमेंट करके जरूर बताना। अगर आपको इस वीडियो से कुछ सीख मिली है तो अपने किसी एक दोस्त के साथ शेयर जरूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी बजाना ना भूलें। Beyond fitness को इतना सारा प्यार देने के लिए और हमें सब्सक्राइब करने के लिए तहे दिल से आपका शुक्रिया। Train your mind and muscle, keep doing your hustle.